So hey guys, this is Prathmesh Laad and you are watching the engineering geeks. और इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं NIT MEGHALAYA का, जहाँ पे हम देखिए कॉलेज के कैंपस कैसा है, प्लेसमेंट कैसे, कट ऑफ कैसे और भी बहुत सारी चीज़ें इस कॉलेज के बारे में इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखना। तो बढ़ते हैं यार फिर वीडियो में आगे। तो सबसे पहले यार कैंपस का ओवरव्यू ले लेते हैं। तो कैंपस की ओवरव्यू की बात करें तो इसे आप चाहो तो NIT MEGHALAYA या एन आई टी एम भी बोल सकते हो। ईयर ऑफ एस्टेब्लिशमेंट की बात करें तो जो 2010 में नए एन आई टी कॉलेजेस एस्टेब्लिश हुए थे ये भी उनमें से एक है, तो इसका भी ईयर ऑफ एस्टेब्लिशमेंट हो जाता है 2010। इसी के साथ साथ बात करें लोकेशन की तो ये कॉलेज शिलोंग मेघालय में सिचुएटेड है। बात कर लेते हैं कैंपस एरिया की तो यहाँ पे आपको 300 एकड़ का एक लश ग्रीन कैंपस देखने को मिल जाता है, जो कि लिटरली काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल है। अब नॉर्थ ईस्ट का एन आई टी कॉलेज है यार, तो ब्यूटीफुल तो होगा ही होगा। तो ये कॉलेज बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल आपको देखने को मिलता है, बहुत ही अच्छा व्यू वहाँ पे आपको हिल्स का देखने को मिल रहा होगा। इसी के साथ साथ बात करें एन आई आर एफ रैंकिंग की तो एन आई आर एफ ने 2022 में इस कॉलेज को रैंक दी है 60 इन इंजीनियरिंग, जो कि 2021 में 59 थी और 2022 में बढ़ के 60 हो गई। तो इस चीज़ को आप एक नेगेटिव पॉइंट में कंसीडर कर सकते हो, लेकिन एक एन आई आर एफ रैंकिंग से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। और वैसे भी यार as a student N I R F ranking हमारे लिए इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती भी नहीं है। जैसा कि मैं अपनी हर वीडियो में कहता हूँ एन आई आर एफ रैंकिंग पे हमें ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना चाहिए, वैसा ही मैं अपनी इस वीडियो में भी कहूँगा कि एन आई आर एफ रैंकिंग पे हमें ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा एक पर्टिकुलर फैक्टर नहीं है जिसके बेसिस पे एन आई आर एफ रैंकिंग दी जाती हो। बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं, तो एन आई आर एफ रैंकिंग पे हमें ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना चाहिए।
आपको मत सिर्फ मेंस क्रैक किया।
बात कर लेते हैं अब कनेक्टिविटी की कि आप इस कॉलेज तक पहुंच कैसे रहे होंगे अगर आप बाय ट्रेन या बाय फ्लाइट ट्रैवल करते हो तो। तो अगर आप बाय ट्रेन ट्रैवल करते हो तो यहाँ पे आपको नियरेस्ट रेलवे स्टेशन जो देखने को मिलता है वो है गुवाहाटी रेलवे स्टेशन, जो कि 98 किलोमीटर दूर हो जाता है यार कैंपस से। इसी के साथ साथ बात करें अगर आप बाय फ्लाइट ट्रैवल कर रहे हो तो आपको नियरेस्ट एयरपोर्ट देखने को मिलता है शिलोंग एयरपोर्ट, जो कि हो जाता है सिर्फ और सिर्फ 26 किलोमीटर दूर कैंपस से। तो यहाँ पे यार ट्रेन की कनेक्टिविटी तो इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है क्योंकि ये कॉलेज माउंटेन्स पे सिचुएटेड है, लेकिन आप बाय फ्लाइट आते हो तो आप काफ़ी ज़्यादा पास आ जाओगे कॉलेज के, वहाँ से आप कैब वैब करके ईजिली जा सकते हो कॉलेज तक। तो ये तो बात कर लिया यार हमने कि आप फिजिकली इस कॉलेज तक कैसे पहुंचोगे। अब बात कर लेते हैं इस कॉलेज में आपको सीट कैसे मिल रही होगी, मोड ऑफ एडमिशन क्या है इस कॉलेज का। तो जैसा कि एक एन आई टी कॉलेज हो जाता है, आपको सबसे पहले jee mains देना होगी, आपको जोसा की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना होगा। और अगर दी आपका जोसा की काउंसलिंग में एडमिशन नहीं होता है किसी कारण से तो आप सीशेप के स्पेशल राउंड के थ्रू भी जा सकते हो। अब सीशेप का स्पेशल राउंड क्या होता है अगर दी आपको नहीं पता है तो मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना के रखी है अपने चैनल पे, उसको आप प्रेफर कर सकते हो चाहो तो। तो मोड ऑफ एडमिशन तो यार काफ़ी ज़्यादा सिंपल रहने वाला है इस कॉलेज का। अब बात कर लेते हैं कोर्सेज की कि कौन कौन से कोर्सेज ये कॉलेज आपको प्रोवाइड करवा देता है। तो जो पांच बेसिक कोर्सेज होते हैं तो लगभग हर कॉलेज में आपको देखने को मिल ही जाएंगे, जो कि होता है civil engineering, computer science and engineering, electrical and electronics engineering, electronics and communication engineering और मैकेनिकल इंजीनियरिंग। सिर्फ ये पांच कोर्सेज इस कॉलेज में आपको देखने को मिलते हैं, इसके अलावा कोई अदर एक्स्ट्रा कोर्स यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। अब बात कर लेते हैं यार इन कोर्सेज के कट ऑफ्स कितने गए थे लास्ट ईयर। तो लास्ट ईयर की बात करें तो computer science and engineering home state की बात करें तो क्लोज हुई थी 30,668 पे, और अदर स्टेट की बात करें तो 18,531 की क्लोजिंग रैंक। ये मैं राउंड सिक्स की क्लोजिंग रैंक की बात कर रहा हूँ, जिसमें जनरल कैटेगरी के जेंडर न्यूट्रल की बात हो रही है, किसी भी प्रकार के रिजर्वेशन की बात यहाँ पे हम नहीं कर रहे हैं। इसी के साथ साथ बात करें सिविल इंजीनियरिंग तो वो होम स्टेट के लिए क्लोज हुई थी तिहत्तर हज़ार चार सौ उनसत्तर पे, और अदर स्टेट की बात करें तो वो थी इक्यावन हज़ार उनतीस।
तो अगर आप किसी भी प्रकार के रिजर्वेशन में लाए नहीं करते हो तो भी इस कॉलेज में आपको पचास से लेकर पचपन हज़ार के बीच में हो सकता है सीट मिल जाए। कट ऑफ वेरी कर सकते हैं यार हर साल, तो हम एग्जैक्टली तो नहीं बोल सकते आपको मिलेगी या नहीं मिलेगी, वो तो इस साल के कट ऑफ पे ही पता चलेगा। लेकिन हम एस्टिमेटेड आंकड़ों के हिसाब से देखें तो उस हिसाब से आपको पचास से लेकर पचपन हज़ार की रैंक तक भी इस कॉलेज में सीट मिल जाएगी, अगर आप पे किसी भी प्रकार का रिजर्वेशन नहीं लगता है तो भी। और अगर आप रिजर्वेशन की कैटेगरी में आते हो तो, तो यार आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदा है ही। के साथ साथ अगर आपको डिटेल कट ऑफ देखना है दूसरी ब्रांचेस के तो telegram group के लिंक के नीचे डिस्क्रिप्शन में वहाँ पे जाके आप देख सकते हो। बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं हम फीस की कि आने वाले चार सालों में कितनी फीस आप इस कॉलेज को पे कर रहे होंगे, इंस्टीट्यूट फीस कितनी हो जाती है, हॉस्टल फीस कितनी हो जाती है। तो फीस की बात करें तो जो इंस्टीट्यूट फीस आपको लग रही होगी वो है अस्सी हज़ार छः सौ पचास रुपीज़ पर सेमेस्टर। इसी के साथ हॉस्टल फीस की बात करें तो हो जाती है बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपीज़, जिसमें मेस फीस इंक्लूडेड है। टोटल फीस की बात करें तो हो जाती है एक लाख तेईस हज़ार एक सौ पचास रुपीज़ पर सेमेस्टर। इसी के साथ पर ईयर के हिसाब से हम निकालें तो हो जाती है ढाई लाख के आसपास हो जाएगी, मतलब दस लाख के आसपास यहाँ से आपका इजीली बीटेक कंप्लीट हो जाएगा, जो कि बहुत ज़्यादा फीस नहीं होती। अगर एन आई टी कॉलेजेस के टर्म्स में देखें तो दस से बारह लाख तो आपका एवरेज फीस लगी रही होगी। हाँ, कुछ ऐसे एन आई टी कॉलेजेस है जो हमने पीछे देखे जिनकी फीस आठ लाख रुपीज़ थी, पूरे बीटेक की फीस आठ लाख रुपीज़ थी, तो उनसे ये ज़्यादा है। लेकिन जो टिपिकल एन आई टी कॉलेजेस की फीस होती है, इस कॉलेज की भी फीस उतनी ही है। बात कर लेते हैं फीस वेवर्स की कि आपको फीस में कुछ छूट मिल रही होगी या नहीं मिल रही होगी। तो अगर आप एस टी, एस सी और पी एच स्टूडेंट्स हो तो आपको hundred percent tuition fee waiver यहाँ पे मिल जाएगा। इसी के साथ अगर आप जनरल या ओबीसी के ऐसे बच्चे हो जिनके पेरेंट के एनुअल इनकम एक लाख से कम है तो भी यहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट ट्यूशन फी का रेमिशन मिल जाएगा। अब रेमिशन में क्या फ़र्क होता है और वेवर में क्या फ़र्क होता है, तो रेमिशन में ये होता है यार कि आपको फीस पे करना होगी लेकिन आपको रिफंड हो जाएगी बाद में फीस, और वेवर में क्या होता है आपको पे ही नहीं करना है। इसी के साथ साथ अगर आप जनरल और ओबीसी के ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके पेरेंट के एनुअल इनकम एक लाख से पाँच लाख के बीच में है तो भी यहाँ पे आपको टू थर्ड आपकी ट्यूशन फी का रेमिशन मिल जाएगा। देख लिया यार हमने फीस वेवर। अब बात कर लेते हैं हॉस्टल की कि हॉस्टल में क्या क्या फैसिलिटी आपको देखने को मिल जाती है इस कॉलेज के। तो हॉस्टल्स की बात करें तो इस कॉलेज में टोटल थ्री गर्ल्स हॉस्टल और नाइन बॉयज हॉस्टल प्रेजेंट है। इसी के साथ साथ बात करें ऑक्यूपेंसी की तो दो से तीन परसेंट की ऑक्यूपेंसी आपको देखने को मिल जाती है और डिपेंड करेगा रूम साइज पे। अगर भी रूम बड़ा है तो तीन परसेंट की ऑक्यूपेंसी देखने को मिलेगी, मतलब आप और आपके साथ दो दोस्त रह रहे होंगे। और अगर आपका रूम छोटा है तो आपको टू परसेंट की ऑक्यूपेंसी देखने को मिल रही होगी, मतलब आप और आपके साथ आपका एक दोस्त रह रहा होगा। बात करें यार हॉस्टल्स के बारे में तो gym, common room, guest room, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है इस कॉलेज के हॉस्टल में भी। इंडोर स्पोर्ट्स की फैसिलिटी भी यहाँ पे अवेलेबल है। बोर्डर को जो भी बेसिक चीज़ें होती है लाइक बेड, टेबल, चेयर, अलमीरा, कपबोर्ड, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करवा दी जाती है हॉस्टल के द्वारा। जो सबसे अच्छी बात है यार इस कॉलेज के हॉस्टल की वो है इस कॉलेज के हॉस्टल का व्यू काफ़ी ज़्यादा अच्छी हिल्स पे सिचुएटेड है कॉलेज की हॉस्टल्स, तो बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है यार आपको व्यू के मामले में। तो एक टूरिस्ट प्लेस पे आपको हॉस्टल मिल रही है और क्या लोगे। लेकिन यार मजाक से हटके ये जगहें घूमने के लिए ही अच्छी होती है, रहने के लिए इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती, तो थोड़ी सी दिक्कत आपको हो सकती है वहाँ पे। तो ये बात कर ली हमने कॉलेज के हॉस्टल्स की। अब बात कर लेते हैं प्लेसमेंट की कि प्लेसमेंट के क्या आंकड़े हैं। तो लास्ट सैलरी की बात करें तो वो 108% से इंक्रीज हुई थी यार 2022 में, जो कि हो जाती है 52 एलपीए की। इसके साथ साथ एवरेज सैलरी की बात करें तो वो 110% से इंक्रीज हुई थी, जो कि हो जाती है 12.70 एलपीए की। और प्लेसमेंट परसेंटेज की बात करें तो वो 92% से इंक्रीज हुए थे, जो कि हो जाता है 90%। 2021 से 2022 में ऑलमोस्ट डबल हो गया था प्लेसमेंट का डेटा। अब 2023 का ऑफिशियल डेटा भी अवेलेबल नहीं है तो मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पाऊंगा।
इसके अलावा आपको डिटेल्ड प्लेसमेंट चाहिए हो ब्रांच वाइज तो वो मैं telegram group पे अपलोड कर दूंगा, आप telegram group से जाकर उनको एक्सेस कर सकते हो। बेसिक डिटेल्स हमने देख लिया NIT MEGHALAYA के बारे में। अब बात कर लेते हैं इस कॉलेज के प्रोज और कॉलेज के कॉन्स के बारे में। तो जैसा कि नॉर्थ ईस्ट के हर कॉलेज का आपको प्रो देखने को मिलेगा वो है इस कॉलेज की ब्यूटी। काफ़ी ज़्यादा अच्छी हिल्स पे सिचुएटेड है ये कॉलेज, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा व्यू आपको वहाँ पे देखने को मिल जाता है। सेकेंड प्रो की बात करें तो आपको ब्यूटी के साथ साथ इतने ज़्यादा अच्छे प्लेसमेंट रिकॉर्ड्स देखने को मिल रहे हैं, और क्या चाहिए यार, वो तो बाकी नॉर्थ ईस्ट के कॉलेजेस में मोस्टली होते नहीं है, इस कॉलेज में है, तो ये भी एक प्लस पॉइंट हो जाता है इस कॉलेज के बारे में। 90% के आसपास आपको प्लेसमेंट रेट देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ हो जाती है। अब आपको पता चल ही गया होगा यार कि मैं ऐसा क्यों कहता हूँ अपनी हर वीडियो में कि एनआईआरएफ रैंकिंग पर ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि एज ए स्टूडेंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं होती। क्योंकि यार आपने इस कॉलेज की एनआईआरएफ रैंकिंग भी देखी होगी जो कि 2021 में 59 थी और 2022 में बढ़ के 60 हो गई। अब एनआईआरएफ रैंकिंग तो बड़ी, मतलब कॉलेज की परफॉर्मेंस थोड़ी सी लो हुई होगी, लेकिन आपने प्लेसमेंट के आंकड़े देखे ऑलमोस्ट डबल हो गए हैं 2021 से 2022 में। तो इस हिसाब से तो एनआईआरएफ रैंकिंग घटना चाहिए थी, लेकिन इस कॉलेज की बढ़ी। इसीलिए मैं आपको कहता हूँ कि NIRF ranking as a student हमारे लिए इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होती, क्योंकि बहुत सारे मल्टीपल फैक्टर्स होते हैं यार एनआईआरएफ रैंकिंग के पीछे, तो मैं एनआईआरएफ रैंकिंग पे ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना चाहिए। अब बात कर लेते हैं कॉन्स के बारे में। तो जैसा कि एक नॉर्थ ईस्ट का एनआईटी कॉलेज, थोड़ी सी किसी कनेक्टिविटी की आपको दिक्कत हो सकती है मेजर सिटीज़ से, तो ये कौन हो जाता है कॉलेज। दूसरे कॉन के बारे में बात करें तो वो भी लोकेशन से रिलेटेड ही है, तो एक नॉर्थ ईस्ट का एनआईटी कॉलेज है, तो बाहर के बच्चों को थोड़ी सी यहाँ पे दिक्कत हो सकती है अडॉप्ट करने में, तो इस चीज़ को भी आप एक कॉन में कंसिडर कर सकते हो। सारी बातें हमने कर ली NIT MEGHALAYA के बारे में। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट जाके कर लो। इसी के साथ साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.